Welcome to exam Vivechna. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पर डिस्कस कर रहे हैं LT TET के प्रश्न पत्र को, ठीक है, जो ये परीक्षा हुई थी आज ही के दिन हुई थी। इससे पहले हमने इसके एक पार्ट को डिस्कस करा था, तो ये होगा दूसरा पार्ट। इसमें हम जीके के क्वेश्चन को लाए हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर 121वां क्वेश्चन था, निम्न में से कौन सा बंदरगाह शहर सिंधु घाटी सभ्यता में था? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना था 121 का, तो ये होना था सी, लोथल। जो लोथल है ये बंदरगाह सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान मौजूद थी। 121 का सही विकल्प सी होगा। अगला क्वेश्चन है 122, भारतीय नेपोलियन निम्न में से कौन सा था? तो जो भारतीय नेपोलियन के तौर पर किसे जाना जाता है, तो ये जाना जाता है समुद्रगुप्त को। 122 का सही विकल्प बी होगा यहाँ। अगला क्वेश्चन है 123, बुडापेस्ट किस देश की राजधानी है? तो जो बुडापेस्ट है ये होगी आपकी हंगरी देश की राजधानी। 123 का सही विकल्प यहाँ पर ए होगा। हाँ दोस्तों, वीडियो को जल्दी जल्दी लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। जिन जिन्होंने भी ये टेट दिया है उनको ये वीडियो अवश्य सेंड होनी चाहिए ताकि उन्हें भी अपने देख उत्तर देखने में आसानी हो, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यह है 124, चाणक्य को निम्न में से किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो जो चाणक्य थे जिन्होंने मौर्य साम्राज्य की नींव रखने में महत्वपूर्ण योगदान दिया था, तो इनका जो अन्य नाम था ये था विष्णुगुप्त। 124 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 125, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कौन से अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी? तो बताना है कि इनमें से कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो जो विकल्प बी है लाहौर, सही विकल्प हो जाएगा 125 का। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की घोषणा की गई थी। 125 का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, बक्सर का युद्ध किस वर्ष हुआ था? तो 126 का सही विकल्प यहाँ पर 1764 हो जाएगा। तो यहाँ पर 126 का सही विकल्प सी हो जाएगा, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रणाली किसके द्वारा प्रारंभ की गई थी? तो जो मनसबदारी प्रणाली थी इसे अकबर के द्वारा शुरू किया गया था। तो 127 का सही विकल्प बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 128 पूछा गया है, 6 अगस्त 1945 को पहला एटम बम गिराया गया था। किसके द्वारा गिराया गया था? अमेरिका के द्वारा। और किसके ऊपर गिराया गया था? जापान के ऊपर। तो बताना है कि जापान के किस शहर में पहला एटम बम गिराया गया था। तो ये गिराया गया था हिरोशिमा पर। 128 का सही विकल्प यहाँ पर ए हो जाएगा, हिरोशिमा सही विकल्प हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 129, इसमें पूछा गया है कि पृथ्वीराज चौहान को किसने पराजित किया था? तो जो पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया गया था तराइन के दूसरे युद्ध में, किसने किया था? मोहम्मद गौरी ने। तराइन के दो युद्ध हुए थे, पहले युद्ध में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था और दूसरे युद्ध में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर लिया था, ठीक है ना। पहले में पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गौरी को पराजित किया था और दूसरे में मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को पराजित किया था। इसको समझिएगा। यहाँ पर सही विकल्प 129 का सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, प्रश्न आगे पीछे हो गए हैं, देख लीजिए आप किस प्रकार से आपको मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है 134, किस भारतीय राजा ने सिकंदर का विरोध किया था? तो ये था यहाँ पर विकल्प सी, पोरस। जो पोरस राजा थे इन्होंने सिकंदर का विरोध किया था। ठीक है, आपने एक चैनल आता, अभी एक धारावाहिक शो था पहले, पता नहीं कब चला था, उसमें राजा पोरस के बारे में बताया जाता था, उसमें भी अगर आपने देखा होगा तो आपको सही उत्तर पता चल गया होगा। 134 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 135, जोजिला दर्रा किसके बीच में स्थित है? तो ये हो जाएगा कश्मीर घाटी और लद्दाख के बीच। 135 का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 136, कुल महाद्वीप कितने हैं? तो जो कुल महाद्वीप हैं इनकी संख्या 7 होगी। 136 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 137, चढ़ते सूर्य का देश निम्न में से किसे कहा जाता है? तो जो चढ़ते हुए सूर्य का देश कहा जाता है ये जापान को कहा जाता है। 137 का सही विकल्प यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 138, इसमें पूछा गया है असहयोग आंदोलन कब वापस लिया गया था? तो यहाँ पर डेट कुछ आगे पीछे हो गई दोस्तों। जब चोरा चोरी की घटना हुई थी, जब वहाँ पर कुछ जो आंदोलन कर रहे थे महात्मा गांधी के सहयोगी, उन्होंने कुछ हिंसात्मक घटना कर दी थी जिसमें पुलिसकर्मी मारे गए थे, उसके दौरान 1922 यहाँ पर सही विकल्प हो जाएगा। 138 का सही विकल्प ए हो जाएगा यहाँ। अगला क्वेश्चन होगा यहाँ पर 130, रघुपति राघव राजा राम गीत की रचना किसने की है? तो यहाँ पर जो सही विकल्प होना चाहिए विकल्प डी। कैसे? तो जो रघुपति राघव राजा राम है इसकी रचना की थी लक्ष्मणाचार्य, जो गुरु एक गुरु थे लक्ष्मणाचार्य, इनके द्वारा इस गीत की रचना की गई थी। और इसे सबसे ज़्यादा गाते थे महात्मा गांधी। जो महात्मा गांधी जी थे इनके मुंह में हमेशा ये गा, गाना रहता था रघुपति राघव राजा राम। ठीक है, तो सही उत्तर होगा यहाँ पर डी। बाकी देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में इसका क्या उत्तर देते हैं। अगला क्वेश्चन है 131 पूछा गया है सिरमौर का बालासुंदरी मंदिर कहाँ पर स्थित होगा? तो जो सिरमौर का बालासुंदरी मंदिर है ये होगा आपके त्रिलोकपुर में स्थित। 131 का सही विकल्प सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 132, सार्क की स्थापना कब हुई थी? तो जो सार्क संगठन है इसकी स्थापना हमें बतानी है, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो ये की गई थी दोस्तों 1985 में। 132 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा। और कहाँ पर इसका मुख्यालय है ये भी प्रश्न बन सकता है आपसे। तो जिसका मुख्यालय स्थित होगा तो ये हो जाएगा आपका ढाका में। और ढाका कहाँ है? बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। अगला क्वेश्चन है 133, आनंद मठ का लेखक किसे माना जाता है? तो जो आनंद मठ का लेखक माना जाता है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय को माना जाता है। 133 का सही विकल्प यहाँ पर सी हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर 143, झांझर किस जिले का प्रसिद्ध नृत्य है? तो जो झांझर होगा ये आपका सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पर ए, चंबा का। एक सौ तेईस का, एक सौ तैंतालीस का सही विकल्प ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 144, हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर में नलवाड़ी मेला किस महीने में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है मार्च से लेकर अप्रैल तक। तो यहाँ पर दोनों विकल्प दिए गए हैं, तो जो यहाँ पर सही विकल्प होना चाहिए तो वो हो जाएगा विकल्प सी, अप्रैल, ठीक है ना। बाकी ऑफिशियल आंसर की में देखते हैं कौन सा सही माना जाता है। अगला क्वेश्चन है 145, विश्व में सबसे पुराने लोकतंत्र के नाम से मलाना नामक स्थान को जाना जाता है। तो बताना है ये किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगा कुल्लू। 145 का सही विकल्प भी हो जाएगा। तो दोस्तों आपने देखा होगा अधिकतर प्रश्न बहुत ही सरल थे, आप ऐसे ही नहीं कर सकते हो अगर आपने तैयारी की होगी। अगर आप लोग हमारे चैनल के माध्यम से भी तैयारी कर रहे होंगे तो आपको अवश्य ये आसान लगा होगा, आप इसे ईजिली क्रैक कर देते टेट को, ठीक है ना। क्योंकि हमारे चैनल में हर संडे को जब भी कोई एग्जाम होता था उसका जीके सेक्शन आप लोगों की तैयारी के लिए डाला जाता था, क्योंकि ये जो जीके सेक्शन अवश्य इसलिए डाला जाता था क्योंकि ये जो आपको तैयारी करने का एक प्लेटफॉर्म प्रदान कर देता था, क्योंकि अधिकतर प्रश्न रिपीट होते हैं। आपने देखा होगा कि इस प्रश्न पत्र में भी बहुत से प्रश्न रिपीटेड हैं, ये हमने बहुत से सारे प्रश्न डिस्कस किए थे पहले, ठीक है ना। इसलिए ये आपके लिए महत्वपूर्ण रहते हैं प्रश्न, जितने भी प्रश्न पत्र मैं आपके लिए सॉल्व करता हूँ सभी को देखना है, ठीक है। और जो अब आगे तैयारी करेंगे उनको भी हमारे चैनल के साथ जुड़ना चाहिए, क्योंकि यहाँ से आपको अवश्य लाभ मिलता रहेगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ये 146, इंदिरा पॉइंट स्थित है। तो बताना है कि जो इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित होगा, तो ये हो जाएगा विकल्प डी, अंडमान निकोबार में। 146 का सही विकल्प डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, भारत छोड़ो आंदोलन 1942 का प्रस्ताव कांग्रेस ने कहाँ पारित किया था? तो जो ये है प्रश्न, इसमें मुझे थोड़ा सा डाउट लग रहा है क्योंकि इसे किया था मुंबई में, ठीक है ना। तो मुंबई यहाँ पर कहीं पर भी नहीं है, तो मेरे अनुसार यहाँ पर जो सही विकल्प होना चाहिए तो वो हो जाएगा नागपुर, ठीक है। बाकी देखते हैं ऑफिशियल आंसर की में क्या दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है 140, इसमें पूछा गया है पर्ल हार्बर किस देश का नौसैनिक अड्डा है? तो जो पर्ल हार्बर है ये आपके संयुक्त राज्य अमेरिका का नौसैनिक अड्डा होगा। सही विकल्प सी हो जाएगा 140 का। अगला क्वेश्चन है 141, पूछा गया है कुफरी निम्न में से किसके नज़दीक है? तो जो कुफरी होगी ये आपके शिमला के नज़दीक है। अगर कभी आप शिमला आए होंगे तो यहाँ पर आप गए होंगे अवश्य, क्योंकि प्रसिद्ध स्थल है ये भी कुफरी, यहाँ पर अधिकतर समय बर्फबारी रहती है। अगला क्वेश्चन है 142, इसमें पूछा गया है चोलंग चोटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगी आपके कांगड़ा में। 142 का सही विकल्प यहाँ पर डी हो जाएगा।
तो ठीक है दोस्तों, यहाँ तक ही प्रश्न थे, बाकी देखते हैं अगर कोई प्रश्न छूट जाता है तो उन्हें भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। ठीक है, यहाँ पर अपने वीडियो को समाप्त कर लेते हैं। आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहे, इसका बहुत बहुत धन्यवाद।